अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. This is me Hina Asif. I hope आप बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। बहुत ही सिंपल सा party Makeup Look है, step by step detail video है किस तरीके से मैंने party base बनाई है जो कि लॉन्ग लास्टिंग है, waterproof है। सिंपल सा eye method step by step detail के साथ मैंने सिखाया है कौन सी प्रोडक्ट यूज़ की हैं, कौन सी ब्रांड की यूज़ की हैं, किस तरीके से यूज़ की हैं, तमाम डिटेल है। वीडियो पे न्यू है तो जल्दी से लाइक कर दीजिए, चैनल पे भी न्यू है तो सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, सीखते हैं ब्यूटीफुल सा party Makeup Look. सबसे पहले मैं अपनी मॉडल की आईब्रोज़ को शेप दूंगी। आईब्रोज़ को शेप देने के लिए मैंने Enesthesiya का ब्रो पॉमेड यूज़ किया है। अगर आप लोग के पास ब्रो पॉमेड नहीं है तो आई शेडो पैलेट के अंदर से आप लोग डार्क chocolate brown जो कलर होता है उससे लेकर आप अपनी आईब्रोज़ को फिल कर सकते हो। एंगल ब्रश की हेल्प लेनी है हमेशा, जब भी आईब्रोज़ को फिल करो तो एंगल ब्रश यूज़ करो, उससे बहुत अच्छे से हमारी आईब्रोज़ फिल हो जाती हैं। छोटे छोटे स्ट्रोक्स के साथ आईब्रोज़ को पहले शेप देना है, उसको बीच में से फिल करना है। अगर आपकी मॉडल की आईब्रोज़ जो हैं या आपके क्लाइंट की आईब्रो थोड़ी सी डार्क हैं तो आपको बहुत कम प्रोडक्ट यूज़ करनी है। जैसे कि यहाँ पे मेरी मॉडल की आईब्रोज़ बहुत ज़्यादा डार्क थी, आईब्रोज़ बनवाती भी नहीं है, तो मैंने यहाँ पे बहुत कम प्रोडक्ट यूज़ किया और फिर उसको ब्लेंड कर लिया अच्छे से स्पूली की मदद से। अब मैं यहाँ पे कंसीलर यूज़ कर रही हूँ आईब्रोज़ को नीट करने के लिए, आई बेस बनाने के लिए। मिस रोज़ का कम कंसीलर बेहतरीन है, रीज़नेबल प्राइस में आप लोगों को मिल जाएगा, तो आप लोग भी एक कंसीलर ले लीजिए ताकि आप भी एक अच्छा makeup कर सकें। और अगर कंसीलर आप लोग के पास नहीं है तो makeup बेस होगी आपके पास, फाउंडेशन होगी, स्टिक होगी, उसकी मदद से भी आप लोग फ़िलहाल इसको कर सकते हैं, अपने आईब्रोज़ को नीट और आई बेस बना सकते हैं। लेकिन कंसीलर अगर ले लो आप लोग तो बहुत अच्छा है। फ्लैट ब्रश के साथ मैंने यहाँ पे आईब्रोज़ को नीट कर लिया है, आई बेस बना रही हूँ। उसके बाद ब्लेंडिंग ब्रश मैं यहाँ पर यूज़ करूँगी shadez of beauty का, जिसके साथ मैं अपनी आई बेस को अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। आप लोगों के पास अगर ब्लेंडिंग ब्रश नहीं है या आप लोगों को ब्लेंडर, ब्यूटी ब्लेंडर यूज़ करने की आदत है तो आप लोग ब्यूटी ब्लेंडर के साथ भी इसको अच्छे से ब्लेंड कर सकते हो। मैं यहाँ पर ब्लेंडिंग ब्रश यूज़ कर रही हूँ shadez of beauty का। अच्छे से इसको हम ब्लेंड कर लेंगे। अब आप मेरे मॉडल के आईब्रोज देख सकते हो कि कितनी नीट और कितनी खूबसूरत लग रही हैं। आज के eye makeup के अंदर जो मैंने आई शेडो पैलेट यूज़ किया है वो glamour face का है। ब्लेंडिंग ब्रश मैंने यहाँ पे Zoeva के यूज़ किए हैं, बहुत ज़बरदस्त ब्रशेस हैं, बहुत ईजिली आपकी प्रोडक्ट को ब्लेंड कर देते हैं। सिर्फ ब्लेंड करते हैं आपकी प्रोडक्ट को, आपको ब्लेंडिंग का तरीका आना चाहिए, आपकी स्किन से उतारते नहीं हैं। तो यहाँ पर मैंने पिंक कलर का आई शेडो लिया है, छोटा सा ब्लेंडिंग ब्रश लिया है, उसके साथ मैं ट्रांजिशन शेड अप्लाई कर रही हूँ और इसी को मैं अच्छे से ब्लेंड करूँगी। खूब अच्छे से ब्लेंडिंग आपकी होनी चाहिए, किसी भी आई शेडो का कोई एज लाइन आपकी बनी हुई नज़र ना आए। तो यहाँ पे मैंने इसको अच्छे से ब्लेंड कर लिया है पिंक कलर का शेड। नेक्स्ट मैं सेम पैलेट से आई शेडो लूँगी और उसको भी मैं पिंक के साथ रखते हुए ब्लेंड करूँगी। यहाँ पे मैंने ऑरेंज कलर का आई शेडो लिया है और जो पिंक के लाइट से एजेस बन गए हैं वो मैं ऑरेंज के साथ ब्लेंड करूँगी। अगर आप लोग चाहो तो पिंक कलर इतना हल्का होता है, आप इसको ब्लेंड करो तो आपको दूसरे शेड की ज़रूरत नहीं है, आप लोग खाली पिंक को भी अच्छे से ब्लेंड कर सकते हो। मुझे यहाँ पर थोड़ा सा ऑरेंज मैंने लिया है इसको ब्लेंडिंग करने के लिए ताकि मेरा जो makeup है और ज़्यादा खूबसूरत लग सके।
मैंने अच्छे से दोनों शेड्स को ब्लेंड कर लिया है। यहाँ मैंने एक दूसरा ब्रश लिया है जो जिसके अंदर कोई आई शेड नहीं लगा हुआ, इसको मैं ब्लेंडिंग के लिए यूज़ कर रही हूँ ताकि मेरा ऑरेंज और जो पिंक आई शेड है वो अच्छे से ब्लेंड हो जाए। Zoeva के जो आई ब्रशेज़ हैं ज़बरदस्त हैं, तमाम ब्रशेज़ आपको ब्लेंडिंग के इसके अंदर मिल जाएंगे। यहाँ पर मैंने कंसीलर जो ब्रश में लगा हुआ था मैंने और नहीं लिया, उसी के साथ अपने आई के आउटर को मैं नीट कर रही हूँ। अगर आप लोग प्रोफेशनल हैं तो यहाँ पर आप लोग टेप भी लगा सकते हो, उससे भी आपका जो आउटर है बहुत खूबसूरत बनेगा। यहाँ पर मैंने इस कंसीलर के साथ इसको नीट कर लिया है। अब मैं यहाँ पर शिमर शेड यूज़ करने वाली हूँ musfirah Cosmetics का। ये धानी कलर का शिमर आई शेडो है, बेहतरीन है, बहुत हाई पिगमेंटेड है, इजी टू अप्लाई है, बहुत ज़बरदस्त इनके musfirah Cosmetics के ये शेड्स हैं। रीज़नेबल प्राइस में आप लोगों को मिल जाएंगे। इनका इंस्टाग्राम का पेज है musfirah Cosmetics के नाम से ही। इनका कॉन्टैक्ट नंबर भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन पे दे दूँगी। अगर आप लोग इनको बाय करना चाहते हो तो मेरा कोड यूज़ करो ज़ीरो वन, Hina Asif नहीं, जस्ट ज़ीरो वन आपको यूज़ करना है, आपको ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। यहाँ पे मैं फिंगर की हेल्प से अच्छे से अप्लाई कर लिया है और अप्लाई करने के बाद अब मैं ब्रश के साइज़ को थोड़ा सा नीट कर लूँगी। फ्लैट ब्रश के साथ मैंने वही शेड को थोड़ा सा लिया है और आईलिड के ऊपर अप्लाई कर रही हूँ। लगने के बाद आप देखो कितना खूबसूरत लग रहा है। यहाँ पर मैंने ग्रीन लिया है क्योंकि मेरी मॉडल का ड्रेस का कलर था। आप लोग जब makeup करो तो जैसे कलर्स आपके ड्रेस के अंदर हो आप लोग उसके अकॉर्डिंग शेड यहाँ पर अप्लाई करोगे। अच्छे से मैंने यहाँ पर ब्लेंड कर दिया है। बस यही दो शेड मैंने यूज़ किए आज के eye makeup के अंदर। इसके बाद मैं लाइनर की एप्लीकेशन करूँगी, टीयर डक्ट को हाईलाइट करूँगी। नेक्स्ट मैं यहाँ पे musfirah Cosmetics का हाइलाइटर लूँगी। बेहतरीन हाइलाइटर है, सुपर डुपर अमेजिंग, इतना अच्छा है, इतना पिगमेंटेड है। इससे मैं अपनी ब्रोबोन को हाईलाइट कर रही हूँ मॉडल की। यही मैं टीयर डक्ट पर अप्लाई करूँगी और यही आगे जाके मैं फेस के ऊपर हाईलाइटिंग के लिए यूज़ करने वाली हूँ। बहुत ज़बरदस्त इनका हाईलाइटर है और पिगमेंट तो इसकी कमाल है। मुझे पर्सनली बहुत पसंद है और मैं ख़ुद भी इसको बहुत यूज़ करती हूँ अपने सैलून पे भी और ख़ुद अपने makeup में भी। इसके बाद मैं Kryolan का यहाँ पर केक लाइनर यूज़ कर रही हूँ। सिंपल सा लाइनर लगाऊंगी, इनर से थोड़ा सा बाहर निकालूंगी, आउटर से भी बहुत ज़्यादा हैवी विंग मुझे नहीं बनाना है क्योंकि मैं party Makeup कर रही हूँ, तो मैं बहुत सॉफ्ट सा और हल्का हाथ रखते हुए हर काम करूँगी। यहाँ पर मैंने बिल्कुल लाइट सा विंग बनाया है बाहर निकालते हुए छोटा सा, बस ये सिंपल सा मेरा यहाँ पे लाइनर अप्लाई हो गया है। लाइनर की एप्लीकेशन करने के बाद मैं अब यहाँ पर बेस का मेथड आप लोगों के साथ शेयर करूँगी कि मैंने बेस जो party base बनाई है किस तरीके से बनाई है। लॉन्ग लास्टिंग भी रहेगी आपकी, वो waterproof भी रहेगी और बिल्कुल भी हैवी बेस नहीं लगेगी। तो चलें अब हम बेस की तरफ आते हैं और सीखते हैं कि मैंने बेस किस तरीके से बनाई है। यहाँ पर हमारा eye makeup कंप्लीट हो गया है। musfirah Cosmetics का मैंने यहाँ पे ब्राउन कंसीलर लिया है, ऑरेंज कंसीलर सॉरी। इसको मैं बिल्कुल लाइट लाइट से अप्लाई करूँगी वहाँ वहाँ पर जहाँ पर मुझे ज़रूरत है कि लगानी चाहिए या डार्क सर्कल्स हैं आपके चेहरे के ऊपर, कहीं पर मार्क हैं, दाने के धब्बे हैं, निशान हैं, तो वहाँ पर मैं बिल्कुल लाइट लाइट से इसको अप्लाई कर दूँगी और इसको अच्छे से ब्लेंड करूँगी। ब्लेंडिंग आपकी इसकी भी बहुत अच्छी होनी चाहिए। थोड़ा थोड़ा करके मैं इसकी एप्लीकेशन करूँगी, जहाँ जहाँ मुझे ज़रूरत है पूरे फेस के ऊपर मैं अप्लाई कर लूँगी। आप लोग ऑरेंज स्टिक भी यूज़ कर सकते हो। यहाँ पर अब मैंने यहाँ पर जो शेड लिया है musfirah Cosmetics के क्रीम बेस का, वो है आइवरी। येलो टोन के अंदर आता है। ब्राइडल के ऊपर आप ये वाला शेड यूज़ करो, बहुत खूबसूरत लगता है। यहाँ पर थोड़ा थोड़ा सा लेके मैं फिंगर की हेल्प से इसको पूरे फेस के ऊपर अप्लाई कर लूँगी। फिर वेट ब्यूटी ब्लेंडर लेके इसको मैं अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। बहुत ईजिली ये ब्लेंड हो जाती है और बहुत स्मूथली ब्लेंड हो जाती है। ऐसा नहीं है कि आप लोगों को बहुत ज़्यादा रगड़ना पड़ रहा है, टैप करना पड़ रहा है, टाइम देना पड़ रहा है, ऐसा कुछ भी नहीं है। जस्ट आपने ब्यूटी ब्लेंडर वेट किया और इसको टैप टैप करा तो ये बहुत अच्छे से सेट हो जाएगी। इसके बाद मैं यहाँ पर कोई दूसरा शेड अप्लाई नहीं करूँगी क्योंकि मैं यहाँ पर party base बना रही हूँ, ब्राइडल नहीं बना रही, तो बहुत ज़्यादा हैवी नहीं करना है। बस मैंने यहाँ पर एक इनका क्रीम बेस का शेड लिया है आइवरी। इसके बाद musfirah Cosmetics का ये लूज़ पाउडर है, मेरा जो शेड है वो नेचुरल है। इसके अंदर दो शेड्स आपको मिलेंगे, एक आइवरी और एक नेचुरल। आइवरी आप बहुत ज़्यादा फेयर टोन के ऊपर लेकर जाओगे, नेचुरल जो है ये बहुत ज़बरदस्त है आपके जो मीडियम टू नॉर्मल और फेयर, इसके तीनों के ऊपर आप लोग ये नेचुरल शेड जो है वो यूज़ कर सकते हो। इसको मैं बहुत अच्छे से भर भर के लगाऊंगी क्रीम बेस के ऊपर, जिस तरीके से हम बेकिंग करते हैं इस तरीके से आपको भर भर के लगाना है। फिर चार से पाँच मिनट तक आप इसको छोड़ दोगे, जितना भी ऑब्जर्व होना होगा ये ऑब्जर्व कर लेगी बेस। इसके बाद एक बड़ा सा फ्लफ़ी ब्रश लेके आप इसको डस्ट आउट कर लोगे। बस ये हमारी party base बन गई है। इसके बाद आपको कुछ लगाने की ज़रूरत नहीं है। बेस आपकी इतनी ज़बरदस्त फ्लोलेस ही बनी है और लॉन्ग लास्टिंग तो बहुत ही ज़बरदस्त है इसकी। अगर आप लोगों ने इसकी लॉन्ग लास्टिंग नहीं देखी तो मेरी प्रीवियस वीडियोस पे जाकर देखें, आपको इसके डेमोस भी नज़र आ जाएंगे मेरी वीडियो के अंदर कितनी ये लॉन्ग लास्टिंग और waterproof है। अब मैं यहाँ पर आईब्रोज़ को दोबारा से नीट कर रही हूँ क्योंकि हमने लूज़ पाउडर बहुत भर भर के लगाया था। इसके बाद अब मैं यहाँ पे लाइट सी कंटूरिंग तो अभी नहीं करूँगी, मैं वाटर लाइन का makeup करूँगी। जो पिंक कलर का आई शेडो अप्लाई किया था वही मैं लोअर लैश लाइन पे अप्लाई कर रही हूँ और इसके साथ थोड़ा सा मैं ग्रीन मिलाकर दोनों की अच्छे से बहुत ब्लेंडिंग कर लूँगी। इसके बाद मैं यहाँ पर टेडर को भी हाईलाइट करूँगी musfirah Cosmetics के ही हाईलाइटर के साथ। और आपका लोअर लैश लाइन का makeup भी बहुत अच्छा होना चाहिए, ब्लेंडेड होना चाहिए। अगर आप party Makeup कर रहे हो तो बहुत आपको डार्क नहीं करना है, बहुत सॉफ्ट सा आपको रखना है लोअर लैश लाइन का makeup भी, ताकि आपका जो party Makeup है वो बिल्कुल सॉफ्ट सा नज़र आए। और यहाँ पर मैंने वाटर लाइन के अंदर APK की ब्लैक जंबो पेंसिल यूज़ कर ली थी। आप लोग चाहो तो ये ऑप्शनल है, वाइट भी लगा सकते हो, न्यूड कलर भी लगा सकते हो। यहाँ पर आप हाईलाइटर की पिगमेंट देखो कितनी ज़बरदस्त है।
अच्छे से मैंने यहाँ पर टेडर को भी हाईलाइट कर लिया है। इसके बाद मैं यहाँ पर क्या करने वाली हूँ, मस्कारा अप्लाई करने वाली हूँ। मस्कारे की एप्लीकेशन आपकी जो फेक आई लैशेज़ होती हैं उनसे पहले कर लिया करो, ताकि जब आप वो लैशेज़ लगाओ तो दोनों अच्छे से मिक्स एंड मैच हो जाएं। अच्छे से यहाँ पर मैंने आई आई लैशेज़ के ऊपर मस्कारा लगा लिया है, ब्लश ऑन अप्लाई कर लिया है। कंटूरिंग मैंने ज़्यादा नहीं करी, बिल्कुल लाइट सी करनी थी, जहाँ जहाँ ज़रूरत थी मैंने कर ली, क्योंकि party Makeup है तो इसके अंदर इतना कंटूर ज़रूरत नहीं है। तो मेरी मॉडल का जो फेस है वो वैसे भी बहुत ज़्यादा स्लिम है। हाइलाइटर देखें भाई कितना ज़बरदस्त हाइलाइटर है musfirah Cosmetics का। पिगमेंट आप देखो, फिंगर के हेल्प से लगाओ, ब्रश से लगाओ। वैसे मैं हाइलाइटर ज़्यादातर फिंगर के हेल्प से लगाती हूँ, बहुत अच्छे से ब्लेंड हो जाता है, बहुत अच्छी पिगमेंट निकल कर आती है। तो यहाँ पर musfirah Cosmetics का मैंने हाइलाइटर यूज़ किया है। जहाँ जहाँ आपके हाईलाइटिंग का एरिया है वहाँ पे आपको बहुत अच्छे से अपने फेस को हाईलाइट करना है, ताकि आपका जो makeup है वो और ज़्यादा खूबसूरत लगे। यहाँ पर मैं लिप पेंसिल के साथ, मैरून कलर की लिप पेंसिल है ये, ऐसी लोकल सी है, कोई ब्रांड नहीं है। इसके साथ मैंने आउटलाइन बना ली। आउटलाइन बनाने के बाद APK की jumbo pencil light pink colour का न्यूड शेड है वो मैं यहाँ पर अप्लाई कर लूँगी। APK की जंबो पेंसिल बहुत ज़बरदस्त है, बहुत सॉफ्ट और क्रीमी फॉर्म में है, बहुत ईजिली अप्लाई हो जाती है। और ये है मेरे makeup का फिनिश फाइनल लुक। कैसा लगा आप लोगों को? I hope ज़रूर पसंद आया होगा। बहुत ही सिंपल मेथड मेथड के साथ, कम स्टेप के साथ मैंने party Makeup आप लोगों को करना सिखाया है। वीडियो पसंद आई हो तो जल्दी से लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिएगा। नीचे में तमाम सोशल मीडिया के लिंक्स डिस्क्रिप्शन पे आपको मिल जाएंगे, तमाम डिटेल मिल जाएगी प्रोडक्ट्स की भी। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, जब तक अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा, मुझे दुआओं में याद रखिएगा। टिल टेक केयर, अल्लाह हाफिज़ एंड बाय बाय।